Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि फ्री में, बिल्कुल फ्री में, यानी विदाउट एनी कॉस्ट हम गार्डनिंग कैसे कर सकते हैं। हर किसी का मानना है कि गार्डनिंग एक बहुत ही महंगा शौक़ है। अगर आप फ्रेंड्स इसे महंगा बनाते हैं तभी ये महंगा है, अदरवाइज़ ये गार्डनिंग का जो ये शौक़ है ये कोई महंगा शौक़ नहीं है। ये हम पे डिपेंड करता है कि हम इसे किस तरह से लेते हैं। तो आज इसी टॉपिक पे मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरह से एक भी पैसा खर्च किए बगैर हम गार्डनिंग कर सकते हैं। छोटी से छोटी जगह पे भी कर सकते हैं, बड़े स्पेस में भी कर सकते हैं और हमें बिल्कुल भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सारे टॉपिक पे आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जैसे कि कौन से पौधे लगाएंगे, किस तरह के पौधे लगाएंगे, कैसी मिट्टी लेंगे, कहाँ से लेंगे और कैसा फर्टिलाइज़र देंगे, और साथ ही साथ आप पौधे कैसे सिलेक्शन करें कि जिससे कि आपको अगर इन्वेस्ट करना भी पड़ा किसी कारण से तो आपको बार बार इन्वेस्ट ना करना पड़े। वैसे तो सेपरेट वीडियो मैंने इस सारे टॉपिक पे आपके साथ शेयर कर लिया है, काफ़ी सारे वीडियो मेरे चैनल में इस टॉपिक पे आपको मिल जाएंगे, बट आज पर्टिकुलर एक वीडियो में मैं आपके साथ इस टॉपिक पे सारा डिस्कशन करूंगी, जिससे कि आप अगर गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं और ये सोचते हैं कि पैसे इन्वेस्ट होंगे तो ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाला है आपके लिए कि बिना पैसे की खर्च किए आप गार्डनिंग कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आते हैं पौधे पे। पौधा हमें कैसा लेना है। अगर आपने बालकनी में प्लांट लगाया है या लगाने का सोच रहे हैं तो हमेशा ऐसा पौधा चूज़ करिए, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे जेड प्लांट है, कुलांचू है और स्नेक प्लांट है, किसी भी टाइप का कैक्टस है। इस तरह के प्लांट बहुत छोटे छोटे पॉट में लग जाते हैं, जैसे अडेनियम है। तो इन सभी को लेके लगाने के लिए बहुत बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पे आप कोलियस देख सकते हैं। तो इस टॉपिक पे मेरे चैनल पे वीडियो है, आप देख सकते हैं कि छोटे पॉट में लगने वाले पौधे, आपको ढेर सारे पौधे उसमें डिटेल्स मिल जाएंगे। तो छोटे छोटे पॉट में जो पौधे लग सकते हैं उसे लगाइए अगर आप बालकनी में गार्डनिंग कर रहे हैं। अगर आप टेरेस पे कर रहे हैं तो then no issue, आप कोई भी पौधा लगा सकते हैं। बट टेरेस पे भी हमें ध्यान रखना होता है कि बहुत बड़े बड़े पौधे हम नहीं लगा सकते। जैसे कि आप मेरे गार्डन में काफ़ी सारे बड़े पौधे देखेंगे, बट मैं हमेशा बारिश के मौसम से पहले या फिर विंटर सीज़न के बाद मैं उसकी हार्ड प्रूनिंग कर देती हूँ, जिसकी वजह से एक लिमिटेड दायरे तक ही मैं पौधे को रखती हूँ। अदरवाइज़ अगर हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये पौधे बहुत बड़े बड़े पेड़ का रूप ले लेगा और टेरेस पे क्योंकि ये बहुत सेफ़ नहीं है, इसीलिए हमें इस बात का ध्यान हमेशा रखना पड़ता है। तो टेरेस पे रखने के लिए भी आप टेरेस पे लगाने के लिए वैसे तो हर पौधा ही लगा सकते हैं, बट बालकनी में लगाने के लिए हमेशा यही ध्यान रखिए कि छोटे गमले में लग जाए और ज़्यादा स्पेस ना ले, ऐसा ही पौधा लगाएं।
अब पौधा लगाते वक्त हमें पैसे खर्च ना करने पड़े, इस बात पे भी हमें देखना होगा कि हम पौधा लगाएं बट हमें खर्च ना करना पड़े। तो फ्रेंड्स, आप अक्सर अपनी फैमिली में कहीं ना कहीं घूमने जाते होंगे, फैमिली फ्रेंड्स के जाते होंगे, किसी पार्क में जाते होंगे, कहीं तो आप घूमने जाते ही होंगे। तो आप इस चीज़ को नोटिस किया करिए कि आप अगर कहीं जा रहे हैं तो कौन से पौधे में सीड्स आ रहे हैं, कौन सा पौधा कटिंग से लग जाएगा, कौन सा पौधा रूट डिवाइड करके लग जाएगा। तो फ्रेंड्स, उनसे ये पौधे आप मांग के ला सकते हैं, अपने फैमिली फ्रेंड्स से ले सकते हैं, अपने रिलेटिव से ले सकते हैं। तो आपको एक पैसा भी इन्वेस्ट करना नहीं पड़ेगा। अगर कहीं किसी पौधे में आपको सीड्स दिख जाए लगा हुआ तो आप उस सीड्स को उनसे ले सकते हैं। जैसे कि इस तरह से आप देखेंगे सदाबहार के पौधे में ढेरों सीड्स बने हुए आपको नज़र आएंगे। फिर आपको यहाँ पे देखेंगे गोम्फ्रीनो में आपको ढेरों सीड्स नज़र आएंगे। सूखे हुए फूल ही एक्चुअली होते हैं इसके सीड्स और ये कॉस्मोस। तो मैंने भी काफ़ी सारे मेरे गार्डन में प्लांट ऐसे हैं जिन्हें कि मैंने पैसे खर्च करके नहीं ग्रो किए हैं। मैं कहीं घूमने जाती हूँ, मुझे सीड्स दिख जाते हैं, कहीं कोई जगह मुझे कोई ऐसा पौधा दिख जाता है जो स्टेम कटिंग से लग जाता है तो उनसे मैं मांग के ले आती हूँ और अपने गार्डन में फ्री में पौधे तैयार कर लेती हूँ। तो इस टॉपिक पे भी मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर किया हुआ है, एक नहीं मैं कहूँगी कई सारे वीडियो मैंने शेयर किया है, जिससे कि काफ़ी सारे प्लांट मेरे गार्डन में ऐसे हैं कि जो मैंने कैसे कलेक्ट किए हैं, कैसे लगाए हैं, जो कि बिल्कुल विदाउट एनी कॉस्ट मेरे गार्डन में है। तो इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिए कि किसी जगह पैसा इन्वेस्ट किए बगैर अगर हम कोई पौधा ले पाएँ तो आप ज़रूर लीजिए। पौधे को कटिंग मांगने में या फिर सीड्स लेने में बिल्कुल भी शर्म ना करें, बिल्कुल भी हिचकिचाए ना, क्योंकि हर कोई चाहेगा कि हर कोई पौधा लगाए। अगर किसी भी तरह से पैसा बचा के अगर हम पौधे लगा सकते हैं तो क्यों नहीं लगाएं। तो फ्रेंड्स, ज़रूर आप एक दूसरे से लेके आप पौधे लगा सकते हैं। जो कटिंग से लगते हैं उसकी कटिंग ले लीजिए, जिसके सीड्स से लगते हैं उसके सीड्स ले लीजिए। अब बात करते हैं फ्रेंड्स की फर्टिलाइज़र का। तो पौधे फ्रेंड्स फर्टिलाइज़ करने के पौधे को अच्छी ग्रोथ के लिए हमें फर्टिलाइज़ करना ही होगा। तो फ्रेंड्स, फर्टिलाइज़र के लिए भी हमें सबसे सस्ता ऑप्शन लेना चाहिए जो कि है काउडंग कॉम्पोस्ट। मैं इसे प्रेफर करती हूँ। जब मैंने अपनी गार्डनिंग की शुरुआत की थी तो मैं स्टार्टिंग काउडंग कॉम्पोस्ट से ही मैंने किया था। हम शहर में रहते हैं और शहर में गोबर की खाद मिलना बहुत आसान नहीं है, हमेशा हमें परचेस ही करना पड़ता है। बट फ्रेंड्स परचेस करने जाओ तो क्यों हम महंगा परचेस करें, और बाकी जो फर्टिलाइज़र सब होता है ये काफ़ी महंगे होते हैं, बट काउडंग कंपोस्ट जो होता है वो सबसे सस्ता होता है। इसके बाद आप वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। ऑनेस्टली फ्रेंड्स मैंने काउडंग कंपोस्ट भी कभी परचेस नहीं किया। हमारे यहाँ पे जो दूध वाले भैया आते हैं, जो दूध दे के जाते हैं, मैंने हमेशा उन्हीं से मंगवाया, क्योंकि वो गाय रखते हैं तो उन्हीं से मैंने हमेशा गोबर की खाद मंगवाई, पुराना गोबर मंगवाया और फिर उसे मैं अपने टेरेस पे 6 महीने रखती, उसके बाद मैं उसे यूज़ करती। तो इस तरह से मेरे पास हमेशा ही cow dung compost free of cost आया। आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज सबसे सस्ता जो फर्टिलाइज़र होता है वो होता है काउडंग कंपोस्ट। अब फ्रेंड्स बात करते हैं मिट्टी की। शहर में रहने वाले हम सभी के लिए मिट्टी बहुत बड़ा इशू होता है। पौधे तो लगा लेंगे बट मिट्टी कहाँ से लाएंगे? तो फ्रेंड्स मिट्टी के लिए अगर आपके आसपास कहीं कोई खुदाई हो रही है, कहीं कोई पार्क है जहाँ से आप मिट्टी कलेक्ट कर सकते हैं, वहाँ ज़रूर ध्यान दीजिए, वहाँ पता करिए, क्योंकि हमेशा कहीं ना कहीं कंस्ट्रक्शन का काम होते रहता है, कहीं ना कहीं खुदाई होती रहती है। तो वहाँ से थोड़ी सी मिट्टी ले आइए। वहीं पे आपको फिर मिट्टी में मिक्स करने के लिए आपको रेत भी मिल जाएगी। कुछ पैसे अगर किसी को 10-20 रुपए भी अगर दे के अगर आपको थोड़ी सी मिट्टी मिल जाती है तो मुझे नहीं लगता कि ये बहुत महंगा है। तो इस तरह से मिट्टी कलेक्ट कर सकते हैं। मैं भी लगभग इसी तरह से ही करती हूँ। मेरे आसपास कहीं कंस्ट्रक्शन का काम होता है तो मैं वहाँ से मिट्टी ले आती हूँ, वहाँ से सैंड ले आती हूँ और इस तरह से मैं अपने गार्डन में मिट्टी तैयार कर लेती हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर कोई हल्की मिट्टी अगर आप तैयार करना चाहें तो आप ऑनलाइन कोकोपीट भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी मिट्टी को हल्का करता है। और कोकोपीट को जब हम पानी में डुबो के उसको प्रॉपर तैयार करते हैं तो थोड़ा सा कोकोपीट बहुत बड़े ज़्यादा क्वांटिटी में हो जाता है, तो काफ़ी सारे पौधे उससे आसानी से लग भी जाते हैं। तो आप कोकोपीट भी परचेज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स फर्टिलाइज़र और पेस्ट का। तो फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है, ड्राई कंपोस्ट तो हमने दे दिया काउडंग कंपोस्ट, बट जो ड्राई लिक्विड कंपोस्ट होता है वो हम अपने घर से किचन से निकाल के भी दे सकते हैं। जैसे कि रेगुलर बेसिस पे हम दाल चावल बनाते हैं, आप उसका पानी दे दीजिए, सब्जियां धोते हैं उसका पानी दे दीजिए, प्याज के छिलके उतरते हैं उसको एक दिन रख के फिर उसके बाद नेक्स्ट डे उसे पौधे में डाल दीजिए डाइल्यूट करके। इस तरह से फ्रेंड्स हम अपने किचन से ही काफ़ी कुछ निकाल सकते हैं फर्टिलाइज़र के रूप में। और जो किचन वेस्ट निकलता है उसे आप कंपोस्ट बिन में डाल के कंपोस्ट भी बना सकते हैं, उससे आपके पास फ्री में फर्टिलाइज़र बन जाएगा। और पेस्ट की बात करें तो फ्रेंड्स पेस्ट का भी इलाज हम किचन से ही कर सकते हैं। जैसे कि आप लहसुन को पीस लीजिए और उसको छान के पानी स्प्रे बॉटल में डाल के आप स्प्रे कर लीजिए। आप हल्दी पाउडर यूज़ कर सकते हैं, दालचीनी पाउडर यूज़ कर सकते हैं और आप मिर्ची को, हरी मिर्च को पीस के उसको पानी में छान के उसका स्प्रे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से काफ़ी कुछ है जिससे कि हम अपने पौधे को इंसेक्ट से भी बचा सकते हैं, वो भी घरेलू ट्रीटमेंट के हिसाब से। यानी कोई पैसा हमें खर्च नहीं करना है, किसी भी तरह से बाहर से हमें कुछ खरीद के नहीं लाना है। बस हमें पता होना चाहिए कि किस तरह से हम इन सभी चीज़ को करें, कैसे हम अपने पौधे फ्री में लाएं, कैसे हम मिट्टी तैयार करें, कैसे हम इनको खाद दें। अगर ये प्रॉपर तरीके से हम समझ जाते हैं तो फ्रेंड्स हमें एक भी पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा।
पड़ेगा।
अब बात करते हैं पॉट की कि पौधे लगाने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है गमला, जो कि हम वो तो हमें परचेस करना पड़ेगा फ्रेंड्स, लेकिन वो भी हमें नहीं परचेस करना है।
अब बात करते हैं।
आप देख सकते हैं मेरे गार्डन में काफ़ी कुछ आपको ऐसा दिखेगा जो कि बिल्कुल वेस्ट मटेरियल में मैंने लगा के रखा है। काफ़ी जगह तो मैंने कैरी बैग में भी लगाया है। ये छोटे छोटे डब्बे जो कि रसगुल्ले के डब्बे हैं, किसी ना किसी चीज़ के आए हुए डब्बे होते हैं, तो कुछ मैं परचेज़ भी करती हूँ। बट मैं जब स्टार्टिंग मैंने किया था, गार्डनिंग की शुरुआत मैंने की थी, तो मैं ज़्यादातर वेस्ट डब्बों को ही यूज़ करती थी। बहुत कम कम क्वांटिटी में मैं परचेज़ करती थी गमले। तो अभी भी आप मेरे गार्डन में काफ़ी जगह देखेंगे कि ये डब्बों में ही मैंने लगा के रखा है। और खूबसूरती देने के लिए आप इसे कलर कर लीजिए। और ड्यूरेबल अगर मैं कहूँ तो आप मार्केट से जो प्लास्टिक के कंटेनर परचेज़ करते हैं वो भी उतना ही चलेंगे जितना आपके ये डब्बे चलेंगे। तो क्यों हम वेस्ट करें पैसे, हम क्यों ना डब्बे में ही पौधे लगा लें। तो इस तरह से फ्री में ही हम लगा सकते हैं। किचन से इस तरह के डब्बे ढेरों निकलते रहते हैं जिसे कि हम अपने गार्डन में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम बगैर पैसा खर्च किए थोड़ी सी जानकारी लेके और गार्डनिंग की शुरुआत कर सकते हैं और एक भी पैसा हमें खर्च करना नहीं पड़ेगा और अच्छे से अच्छे तरीके से हम गार्डनिंग कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स ये था एक छोटा सा वीडियो, I hope आपको पसंद आया हो, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट मेरे पास ऐसे रेगुलर बेसिस पे आ जाते हैं कि गार्डनिंग करना तो बहुत ही महंगा शौक़ है, ऐसे शौक़ क्यों पालना। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैंने आज आपके साथ ये शेयर किया। और इन सभी टॉपिक पे अगर डिटेल्स वीडियो जानना है तो आप मेरे चैनल पे जाके चेक कर सकते हैं, ढेर सारे वीडियोज़ मैंने इस टॉपिक पे डाले हुए हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगे। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, यूज़फुल अगर समझ में आता है तो फैमिली और फ्रेंड्स में इसे शेयर भी कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर दें, जिससे कि आगे मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग और यूज़फुल वीडियो जब भी मैं शेयर करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अब अगले किसी वीडियो में नई किसी इंटरेस्टिंग सी जानकारी के साथ। Okay then, bye.